सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते, आदाब। कैसे हैं आप सब लोग? नॉनवेज बिरयानी नहीं खाने वालों की स्पेशल डिमांड पर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हैदराबादी वेज दम बिरयानी। ये खाने में लाजवाब तो होती ही है, साथ ही किसी का भी अगर मूड ख़राब होना तो उसे ठीक करने का काम भी करती है। मजाक नहीं कर रही हूँ, बस एक बार आप इसे बनाकर देखें, क्योंकि आज इसको लेकर आपके सारे ही कन्फ्यूज़न दूर होने वाले हैं। जैसा कि इसकी परत को कैसे बिछाते हैं, इसे दम पर कैसे लगाते हैं, तो बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखें ताकि आप भी इसे बनाकर किसी के मूड को ठीक कर सकें। तो आइए बिना देर के इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिएंगी कुछ वेजेस। तो मैंने यहाँ पर मिक्स वेज ली है, उसमें से देखें फूल गोभी को आप इस तरीके के पीसेस में कट कर लें। आलू ले लें, उन्हें भी इस तरीके से बड़ा बड़ा काट लें आप। फ्रोज़न मटर मैंने लिए हैं। गाजर ले लें, उसे आप इस तरीके से कट कर लें लंबा लंबा, और ले लें साथ ही में फ्रेंच बीन्स। अगर ये आपको ना मिले तो आप इसकी जगह सेम की फली भी ले सकते हैं, जिसे बालोड़ कहते हैं। अब हमें इनको फ्राई करना है, तो एक एक करके सभी को फ्राई कर लें। मैंने यहाँ पे सभी वेजेस को फ्राई कर लिया है, थोड़ा थोड़ा सा नमक डालकर। अब आगे देखें, यहाँ पर मैंने लिए हैं चावल, ये बासमती राइस है, तो ऐसे चावल आप ले लें। कुछ लोगों ने पूछा था तो मैं आपको बता देती हूँ, ये हैं जो चावल मैं बिरयानी में काम में लेती हूँ, basmati rice, world longest rice. तो आप ये चावल ले लें और इसे साफ धोकर 30 मिनट तक भिगोकर रख दें। उसके बाद कुछ मसाले हम पोटली बनाकर डालेंगे, तो उसमें जाएगा एक लहसुन की गांठ, दालचीनी का टुकड़ा, छोटा सा टुकड़ा अदरक का, जावित्री, कुछ लिए मैंने यहाँ पर छोटी इलायची, थोड़ी सी लिए काली मिर्चें, शाहजीरा और जाएगी इसमें 4 से 5 लौंग। इसको हमने पोटली बनाकर डालना है। ये मैंने लिया है हंकर्ड, कुछ देर के लिए दही को लटका कर रख दिया था। 3 टेबल स्पून इसमें जाएगा जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ा सा घी, हरी मिर्चें ली हैं 5 से 6, जिन्हें इस तरीके से लंबाई में कट कर लिया है। फ्रेश क्रीम इसमें जाएगी, तो मैंने यहाँ पर दूध की मलाई ली है और लिए हैं यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स, जिन्हें इस तरीके से कट कर लिया है। आप भी 2 हिस्सों में इन्हें काट कर रख लें। आप चाहें तो किशमिश भी रख सकते हैं साथ में।
और सूखे मसालों में यहाँ पर वन फोर से भी कम लिया है मैंने हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून है लाल मिर्चों का पाउडर, वन टीस्पून है यहाँ पर धनिया पाउडर, ये मैंने लिया है बिरयानी मसाला और नमक आप ले लें स्वाद अनुसार। ये परिस्ता मैंने पहले से ही बनाकर रखा था। इसकी रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगी, आप वहाँ देख लें। ये फूड कलर है। उसके बाद में सूखे मसालों में काली मिर्च है, बड़ी इलायची है जिसे इस तरीके से मैंने खोल लिया है आगे से, ये देखें काली मिर्चें हैं, तेज़पत्ता है और जीरा, ये भी आप ले लें। और यहाँ ले लेंगे धनिया और पुदीना, जिसे अच्छे से धोकर काट लेंगे। ये कुछ धनिया है और पुदीना। और चावलों को मैंने धोकर भिगो दिया है। अब बना लेते हैं हम पोटली। तो एक साफ सा रुमाल ले लें या कोई भी कपड़ा, उसमें डाल दें सारे पोटली के सामान और गांठ लगा दें। स्पेस कम था इसलिए यहीं करना पड़ा, कपड़ा नीचे से गीला हो गया, पर टेंशन की ज़रूरत नहीं है, वापस ये पूरा भीगना ही है। और तेल को गर्म होने के लिए रख दिया, साथ ही में पानी भी चढ़ा दें ताकि हमको चावल उबालने हैं ना, बस वो पानी चढ़ा दें। और इसमें डाल दें ये पोटली और अच्छे से इसे अंदर डाल दें और ढक्कन लगा दें, इसे उबलने दें। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें हम डाल देते हैं तेज़पत्ता, साबुत मसालों में जीरा है, काली मिर्ची है और बड़ी इलायची, और इसे फटाफट से चला लेते हैं। जैसे ही चटकेगा हम इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। ये मैंने डाल दिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट को, और इसे हमें लाइट ब्राउन कर लेना है। तो अब चलाते जाएं ताकि ये नीचे चिपके नहीं, क्योंकि इसी तेल में हमने सब्जियों को फ्राई किया है तो चांसेस बढ़ जाते हैं कि हमारा जो मसाला है वो नीचे चिपक जाए। तो ये लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें ऐड करते हैं पानी, और पानी डालने के बाद में ये सारे सूखे मसाले, और फटाफट से इसे चलाकर मसाले को भून लेंगे जब तक कि इसमें से तेल सेपरेट नहीं हो जाता है। और जैसे ही तेल सेपरेट हो जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे ये हंकड़ और फटाफट से इसे चला लेंगे, क्योंकि दही जो है ना उसके फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो जैसे ही हम इसे मसाले में डालें तो फटाफट से इसे चलाएं। मसाला हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं वो वेजेस जो हमने फ्राई करके रखी थी।
और अब इस मसाले को सब्जी के साथ में पकाएंगे। देखिए सेवेंटी परसेंट हम सब्जी को पका चुके हैं फ्राई करके। अब जो है ट्वेंटी परसेंट हमें मसाले के साथ में पकानी है। तो नाइन्टी परसेंट हमारी ये सब्जी जब बन के तैयार होगी तो इसमें डाली गई ये वेजेस है ना, वो नाइन्टी परसेंट कुक हो जानी चाहिए। तो इसे इस तरीके से चलाएं कि सब्जी हमारी घुले नहीं। और हम डाल देते हैं इसमें कुछ हरी मिर्चें, आधी हम अभी डाल देंगे, आधी बचा के रख लेते हैं और अच्छे से इसे चलाते हुए पका लें। फिर इसमें डाल देते हैं फ्रेश क्रीम और कुछ ड्राई फ्रूट्स, इसमें से भी हमें आधे डालने और आधे बचा कर रख लेने हैं। आपको किशमिश पसंद है तो वो भी आप इसमें इस वक्त ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से चला लें और पकने दें जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। देखिए चलाना इसको इस तरीके से है कि हमारे जो सब्जी है ना वो घुले नहीं। और साइड में हमने यहाँ पर पानी उबलने के लिए रखा था तो उसे भी देख लेते हैं। देखें पानी अच्छे से उबल गया है और पानी में मसालों का कलर भी आ गया जो हमने पोटली बनाकर डाला था। अब हम इसमें डाल देंगे चावल जो हमने भिगोकर रख रखे थे। दोनों चीज़ें एक साथ चलनी है, एक तरफ सब्जी पकनी है और एक तरफ चावल उबलने हैं, तब जाकर हमारी जो बिरयानी है वो बहुत अच्छे से बनती है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं धनिया और पुदीना। देखें इस तरीके से डाल दें। तो जितनी सब्जी हमारी तैयार होनी थी उतनी तो ये सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। बस यहाँ पर थोड़ा सा हम ऐड कर देंगे गरम मसाला और इसे भी एक बार चला लेंगे। अब जब तक ये सब्जी पकती है और चावल पकते हैं हम चटनी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है धनिया पत्ती, पुदीना पत्ती, कुछ लिए मैंने हरी मिर्चें और उसे इस तरीके से कट कर लिया है। दही ले लिया, काला नमक, सफ़ेद नमक और थोड़ा सा पानी मिलाकर इसे पीस लेंगे। चटनी पीसकर तैयार हो गई है, इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो हमारी सब्जी भी 90% कुक हो चुकी है और हमने जो चावल उबालने रखे थे वो भी 90% कुक हो चुके हैं। देखें आप किस तरीके से इसका एक एक दाना काफ़ी लंबा हो चुका है। अब आपको करना क्या है, ये जो पोटली है इसे हटा दें और गैस की फ्लेम को बंद कर दें और जो सब्जी हमने पकाई थी उस बर्तन को नीचे उतार लें और आधी सब्जी इसमें से निकाल लें।
क्योंकि हमें परत वाली बिरयानी बनानी है, इसलिए सेकंड लेयर के लिए हम आधी सब्जी को इसमें से निकाल लेंगे। अब बची हुई सब्जी को इस तरीके से सेट कर लें और चावलों को हमने छान लिया था, तो इसके आधे चावल हम इसमें इस तरीके से डाल देंगे और आधे चावल बचा लेंगे। देखिए, परत पे परत बनानी है तो एक परत तो हो गई सब्जी की, दूसरी परत हो गई हमारी चावलों की। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे कटा हुआ धनिया और पुदीना पत्ती, ड्राई फ्रूट्स। आपको किशमिश पसंद है तो किशमिश भी आप इस जगह पर ऐड कर सकते हैं। और डाल देंगे इसमें हरी मिर्चें। थोड़ा-थोड़ा बचाना ही है क्योंकि अगली लेयर में हमको डालना है ये सब चीज़ें। फिर स्प्रिंकल कर देंगे इस पर चाट मसाला। आपको जो चाट मसाला पसंद है या आपको जो भी इजीली अवेलेबल हो जाता है वो आप डाल दें। फिर जो सब्जी हमने बचा कर रखी थी वो इस पर डाल दें और अच्छे से इसे फैला लें। अब बाकी बचे जो चावल हैं सारे एक साथ डाल दें और अच्छे से इसे भी फैला लें। इस तरीके से फैलाएं कि चावल हमारे टूटे नहीं, एकदम हल्के हाथ से, और इन्हें अच्छे से सेट कर लें। वापस से बचे हुए धनिया पत्ती और पुदीना पत्ती को स्प्रिंकल कर दें, हरी मिर्चों को भी डाल दें और बचे हुए ड्राई फ्रूट्स भी अब सारे यहाँ चले जाएंगे। ये लास्ट लेयर है तो अब सारा सामान जो है हमें ख़त्म करना है, बस फटाफट फटाफट डाल दें। चाट मसाला डाल दें फिर से इस लेयर में, घी, घी भी ऐड कर दें। इससे जो बिरयानी की खुशबू है ना काफ़ी अच्छी हो जाती है और टेस्ट भी बढ़ता है। ख़ास बात ये कि जो हमने चावलों को छाना था उसमें से थोड़ा सा पानी बचा कर रख लेना है, वो इस समय ऐड करना है। इससे एक फ़ायदा होता है कि हमारे चावल नीचे से चिपकते नहीं हैं जब हम उसको दम लगाने के लिए रखते हैं। थोड़ा सा केवड़ा वाटर डाल दें आप।
एक ढक्कन सफिशिएंट होता है, तो आधा मैंने पहले डाल दिया और थोड़ा सा बाद में डाल देते हैं। ये मैंने फूड कलर लिया है, पाउडर वाला फूड कलर है, पानी में घोल के आप डाल दें। अदरवाइज़ आप इसमें जो लिक्विड वाला फूड कलर होता है ना, वो भी डाल सकते हैं। ऊपर से डाल दें आप परिस्ता। हाँ, परिस्ता बचा कर रखना है क्योंकि परिस्ता को तो हम बाद में भी ऊपर से बिरयानी पे डाल के खाएंगे। अब इसके ढक्कन को लगा दें और दम करने के लिए रखते हैं। तो दम करने के लिए करना क्या है, गैस की फ्लेम को मीडियम रख देना है, तवा रख देना है गैस पर और उस पर रख देनी है हमको वो भगोनी जिसमें हमने बिरयानी पकाई है। ऊपर से इस पर एक भारी भरकम वज़नदार चीज़ को रख देंगे। ये देखें इस तरीके से गैस की फ्लेम देखें है ना, मीडियम टू हाई के बीच में, और 20 मिनट इसको पकने देंगे। 20 मिनट हो गई है। अब इसे ढक्कन जो हमने ढका था उसे हटा लेते हैं और चेक कर लेते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन सी, बहुत ही क्या बताऊं मैं, खुशबू इतनी गज़ब की आ रही है ना कि बस मज़ा ही आ रहा है। अब हम इसे चला लेते हैं एक बार, और चलाने का तरीका भी मैं आपको बताती हूँ। देखें इस तरीके से आप चलाएं ताकि आपके चावल जो है ना बिल्कुल भी ना टूटें। बहुत छोटी-छोटी टिप्स हैं जो हमें ध्यान में रखनी है। तैयार बिरयानी को मैंने प्लेट में इस तरीके से निकाल लिया है। अब इसकी खूबसूरती को और बढ़ाते हैं थोड़ा सा चाट मसाला डालकर, और ऊपर से हम इसमें थोड़े से जो हमने परिस्ता बचा कर रखा था फ्राइड अनियन, वो भी डाल देते हैं। इससे बिरयानी हमारी देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगी, तो खाने वाले को और भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है इसे देखकर। और साथ ही में इसे हम सर्व करेंगे धनिए की चटनी के साथ में, जो हमने बना कर रखी थी ना, बस उस धनिए की चटनी के साथ में इसका जो स्वाद है ना वो और ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब मैं आपको इसको करीब से दिखाती हूँ। एक बार चटनी को साइड हटाकर देखें, बहुत ही प्यारी ये बनी है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, आपके अपने चैनल Sona's Healthy Kitchen को सब्सक्राइब करें और दुआओं में याद रखें।